नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। Dk Yadav news में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखेंगे pakistani media की एक और लेटेस्ट डिबेट। लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।
कि एटम बम कैसे बचाएं, घास खाएंगे एटम बम बनाएंगे, ये ज़ुल्फ़िकार अली bhutto साहब ने कहा था। और आज ही मैं देख रहा था कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और उनकी कैबिनेट के आठ लोग जो हैं वो यूएई पहुंचे हुए हैं फॉर वन बिलियन डॉलर नया मिलेगा डिपॉजिट करने के लिए, और टू बिलियन डॉलर जो है वो मिलेगा और वो रोल ओवर होगा।
और अब जिक्र आटे के बहरान का। सस्ते सरकारी आटे का हुसूल मिशन इम्पॉसिबल बन गया। गरीब आवाम के लिए दो वक्त की रोटी खाना मुहाल हो गया। तवील कतारों में घंटों इंतजार। मुल्क भर के आवाम आटे आवाम आटे के लिए ख्वार। शहरी
और कुछ भी नहीं मिला वहाँ से। वहाँ से ये बात हुई कि जी दस अरब और क्या, ठीक है, मिले मिलेगा इंशाल्लाह, ठीक हो जाएगा सब, लेकिन ये कि वैसे तो नहीं हुआ।
अच्छा शेख रशीद साहब, जिस तरह कि आपने अभी ये इमदाद के हवाले से बात की, तो जो सैलाब मुतासरीन के लिए इमदाद मिली है, अभी ब्रेक से पहले हसन निसार साहब मेरे साथ मौजूद थे प्रोग्राम में, तो वो कह रहे थे, मैंने कहा गैबी मदद का, गैबी इमदाद का लफ्ज़ इस्तेमाल किया प्राइम मिनिस्टर ने। गैबी इमदाद तो वो होती है, गैबी मदद जो अल्लाह की तरफ से होती है।
तो इसलिए ये जो रीपोजिशनिंग है, इनकी बार्गेनिंग हुई है इंटरनेशनल, और ये जो पैसे मिले हैं, ये अगर पैसे फिर उसी तरह मिसयूज़ होंगे तो अल्टीमेटली दुनिया आपको कहेगी कि भाई इधर टेबल पे रखो बम, क्योंकि आप लोगों के क्राइसिस इतने गहरे हो गए हैं कि ये बम आप नहीं जो है वो इसकी हिफाजत कर सकते।
ये जो चीज़ है कि एटम बम कैसे बचाएं और जाके वो ममालिक जिनको हम समझते थे यार ये तो छोटे छोटे मुल्क हैं, इनका क्या है, ये तो इतने इतने साइज़ के मुल्क हैं, ये तो हमारे शहर जितने मुल्क हैं एक, और आज वो हमें पैसे दे रहे हैं। हाउ ये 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 जो ये जो पिक्टोरियल, ये जो आप ये जो मंजर कशी है, how do you see this sir, कि ये जैसे हामिद मीर ये बात कर रहा है।
से मुल्क में जिसके अंदर इस तरह की एक अनसर्टनिटी निकल के आ जाए कि जो फाइनेंशियल और पॉलिटिकल क्राइसिस का शिकार हो जाए, तो उसमें कोई भी इस तरह का जो हथियार है उस पे ज़ाहिर दुनिया की नज़र होती है, चूँकि दुनिया थ्रेटन फील करती है, और उसमें आपके नेबर सब सरे फहरिस्त होते हैं, चूँकि उनको सबसे बड़ा ख़तरा होता है।
और एक ऐसी स्पेसिफिक सिचुएशन में जब आपका फॉरेन अफेयर्स ऐसा हो कि आपने हर नेबर के साथ जो है वो सींग अड़ा के रखे हों, सख्त किस्म की दुश्मनी जो है वो बिल्कुल एक अनएंडिंग किस्म की वो हो, खुसूसन आपके इर्द गिर्द जो तीन चार मुल्क हैं, हिंदुस्तान हो गया या अफ़गानिस्तान हो गया या ईरान हो गया, उनके साथ तो जो भी आपका ताल्लुक चल रहा है। तो इस हवाले से ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो हामिद मीर ने उठा दिया कबल अज़ वक्त, अगर आप इसको समझें, लेकिन इस सवाल को अगर उठना है, अगर ये जो सिचुएशन जिस तरफ जो जा रही है इसको कंट्रोल नहीं किया जाता। अब जहाँ तक इसको कंट्रोल करने की सिचुएशन है कि इसको क्या कंट्रोल किया जा सकता है, जिसका ताल्लुक आपके इस सवाल से बनता है कि ये जो यूएई ने पैसे दिए और आपका prime minister with eight ministers जो है वो जाते हैं एक बिलियन मांगने के लिए इस तरह की सिचुएशन में, तो इसको सामने रखते हुए ये तो क्लियर है कि ये कंट्रोल नहीं हो सकता, क्योंकि आपको जो पैसे मिल रहे हैं उससे दुगने तिगने तो आपने अपने खर्चे, जिसको जो है ज़ाती या लाले तलाले कहते हैं, उस पर रखे हुए हैं। ये अगर प्राइम मिनिस्टर जो खुद जा रहा है, जो मिनिस्टर ऑफ द मिनिस्टर्स है, तो फिर किसी मिनिस्टर को साथ में जाने की क्या ज़रूरत है भाई? कौन सा एक्सपर्ट मिनिस्टर है आपका? या तो ये हो ना कि कोई मिनिस्टर बहुत बड़ा किसी सब्जेक्ट में एक्सपर्ट है तो वहाँ पे उसकी राय लेनी पड़ेगी, ये फिलबदी तो वो दे देगा, तो ये बात भी तो कोई है नहीं। ये सारे वो मांगे तांगे के मिनिस्टर प्रेशर ग्रुप्स के पैदा करदा, जिनको पता ही नहीं इकोनॉमी क्या होती है या इंटरनेशनल पॉलिटिक्स क्या है, क्राइसिस क्या है, तो आप उनको उठा के ले जा रहे हैं, तो आप ज़रा कैलकुलेट तो करें ना कि इस पे खर्चा कितना आता है, और जो एक बिलियन डॉलर मिलेगा उसमें से टोटल जो उसी वक्त खर्च हो जाएगा वो कितना है, उसके बाद जो आएगा ज़ाहिर है बेसिकली तो आपको ये जिस मकसद के लिए भी मिल रहे हैं उस तक तो कभी पैसे, ये पाकिस्तान की हिस्ट्री है कि पहुँचे ही नहीं, ख्वाह वो आपकी सैलाब की तबाहकारियों का अजाला करने के लिए हूँ या गैर मुल्की कर्ज़े वापस करने के लिए हूँ, कुछ हूँ, वहाँ तक तो पहुँचते नहीं, और वहाँ तक ना पहुँचने का मतलब यही है। अब इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर ये जो सिस्टम चल रहा है मिनिस्टर्स का और प्राइम मिनिस्टर्स का, सेक्रेटरीज़ का और डेप्यूटी सेक्रेटरीज़ का, up to down to the वो जो होता है आपका तहसीलदार या उससे नीचे तक का, इन सब के अगर आप सिर्फ खर्चे नॉर्मलाइज कर दें, यानी उसको एक थर्ड वर्ल्ड गरीब कंट्री के इक्वलाइज कर दें, तो आधे कर्जे तो आपके यहाँ से पे हो सकते हैं विद इन वन ईयर।
आप ज़रा कैलकुलेट करके देखें, थ्री फोर हंड्रेड अरब जो है वो आप खर्च कर रहे हैं सिर्फ इन लोगों पे, जहाँ पे एक आदमी ने अपने आगे आठ आठ नौकर रखे हुए हैं। एक आदमी आपको पानी पकड़वाता है, बल्कि एक पानी के ऊपर वो जो आपने एक प्लेट सी रखी होती है वो हटाता है, दूसरा पानी उठा के आपको देता है। आप घंटी मारते हैं तो तीन आदमी एक दूसरे को इशारा करते हैं कि तुम जाओगे या वो जाएगा या वो जाएगा। बाहर आपके गेट पे एक गेट कीपर खड़ा है, उससे बाहर एक ड्राइवर खड़ा है, उधर एक खानसामा है, उधर एक माली है, उधर एक पता नहीं कौन है। What is this? तो इसका फिर जाहिर है कि आपको आखिर में जाके जब आप घास खाना शुरू हो जाएंगे कि जी चूँकि कुछ बचेगा नहीं, चूँकि दुनिया जो है देखें जी ये टैक्स पेयर का मनी है, ये कोई मामूली बात नहीं। ये जो पैसे उठा उठा के दे रहे हैं, हंड्रेड मिलियन दे दिया या ये वन बिलियन दे दिया, ये टैक्स पेयर का पैसा है। और ज़ाहिर है अब दुनिया इसको क्रिटिसाइज़ करती है और नज़र रखती है कि जिस मुल्क को आप इतने पैसे दे रहे हैं उसके अंदर सोशियो इकोनॉमिक सिस्टम क्या है, वो पैसे खा कौन रहा है। तो ये ज़्यादा दूर नहीं जाएगा। अभी भी जो है वो पाकिस्तान के सारे पैसे बंद हो गए थे। अब ये जो कुछ हुआ है, ये जिसको आप सक्सेसफुल कहते हैं दौरा, और सक्सेसफुल की आपकी डेफिनेशन ये है कि कितने पैसे मिले हैं, इसके पीछे बहुत बड़े राज हैं जो बाद में निकल के बाहर आएंगे। इसमें एक बड़ा राज जो है वो आपकी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में रीपोजिशनिंग है।
आपको कोई उम्मीद ही नहीं होती कि बस आ गई है वो इमदाद। तो एक तो इनकी अपनी कोई एफर्ट नहीं थी, इनको उम्मीद नहीं थी। दूसरा हसन निसार साहब ने बड़ी खूबसूरती से इसका तज्ज़िया दिया, उन्होंने कहा कि मैं तो ये आगे के लिए परेशान हूँ कि जो गैबी मदद गायब ना हो जाए, ये जहाँ तक जानी है वहाँ तक पहुँच जाए मुतासरीन तक। इस पर आपका तज्ज़िया क्या कहता है?
बड़ा लंबा टाइम है अभी, बड़ा लंबा टाइम है, तीन मरहलों पे एक से सात साल तक है और इनका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत बुरा है, इसीलिए बार बार कह रहे हैं कि हम पूरी ऑडिट कराएंगे। ये फन गदागरी के माहिर सारी दुनिया में भीख मांग के रुसवा हो रहे हैं। जो सऊदी अरब और यूएई से मदद मिलेगी वो सैयद मुनीर साहब आर्मी आसिम मुनीर साहब की वजह से या फौज की वजह से मिलेगी।
हम्म।
इनको तो देख देख कर लोग दरवाजे बंद कर देते हैं क्योंकि उन सबको पता है कि इनके फॉरेन में कितने अकाउंट हैं।
हम्म।
दस डॉलर भी इन्होंने इमदाद नहीं दी सैलाब में, तो ये खराब होने का इनका वक्त शुरू है और ये सौ दिन के अंदर अंदर इलेक्शन शेड्यूल आ जाएगा इंशाल्लाह।
तो शेख साहब, पीडीएम का मुस्तकबिल आपको क्या लग रहा है? कल जो इनके साथ हुई है, अब ये आगे मुस्तकबिल भी इनका ऐसा ही लग रहा है आपको?
उससे भी बुरा लग रहा है जी। पीडीएम कहाँ गई? ये गैंग ऑफ फाइव है।
अच्छा।
पीडीएम तेरह पार्टियों के तो मुझे नाम ही नहीं आते। ये जरदारी एंड आले शरीफ और फजलुर रहमान के अलावा तो मैं किसी को जानता भी नहीं, नाम भी नहीं पता।
जी।
ऐसे ही इन्होंने हवा खड़ा किया हुआ है, जैसे हमने निज़ाम मुस्तफ़ा में बारह तेरह ग्यारह पार्टियां बनाई हुई थी।
हम्म।
तो एक दो पार्टियां होती हैं, ये इनका बस खेल खत्म है। आप इन पे वक्त ना जाया करें बस।
हम्म, हम्म।
जिस तरह ये गए थे तख्त लाहौर लेकर इस्लामाबाद आऊंगा, वहां ताबूत लेके आए हैं।
ताबूत ले, हाँ आपने ट्वीट की हुई है।
था।
उसके उस वक्त ये हुआ कि उससे पहले हमें यहाँ पे इतला ये दी गई कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अलग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं ग्यारह बजे, वो शहबाज शरीफ साहब के साथ नहीं बैठ रहे। इनको बहुत बेहतर चीज़ें मिली हैं, ये आईएमएफ के फैसले में अटक गए, करें ना करें, आगे करें पीछे करें, क्या करें। और मिफ्ताह इस्माइल जैसे भी थे उन पर भी तनकीद हुई, मगर वो एक होता है ना कि वो अंदर खाना जंगी की फ़िज़ा। तो बहरहाल उस चक्कर में अब नवाज शरीफ साहब ने गालिबन ये फैसला किया है कि मुशावरत की है कि आपने इलेक्शन में जाना है नहीं जाना। भाई मुझे बताओ, ये पंजाब के अंदर, अब आप देखें ज़रा पंजाब के अंदर वो मतलब मरियम नवाज साहबा को मेरा ख्याल है आ जाना चाहिए, नवाज शरीफ साहब शायद ना आए अभी फौरी तौर।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, जो bhutto ने पाकिस्तान के लिए नारा दिया था कि हम घास खाएंगे लेकिन एटम बम बनाएंगे, वो अब सपना सच होने वाला है, क्योंकि पाकिस्तानी अब घास खाने को मजबूर हो चुके हैं। पाकिस्तान में इस वक्त आटा भी दिखाई नहीं दे रहा है, दूर दूर तक लोग लाइन लगाते हैं लेकिन खाली हाथ वापस लौट जाते हैं, उन्हें आटा नहीं मिलता। अब पाकिस्तान की हालत ये हो गई है कि पाकिस्तानी घास भी खाएंगे और एटम बम भी पाकिस्तानियों के हाथ से निकलने वाले हैं, क्योंकि पाकिस्तानियों की यही हरकतें रही तो किसी न किसी दिन हर कोई मुल्क पाकिस्तान से बस यही कहेगा कि पहले एटम बम रखो टेबल पर, उसके बाद आपके लिए पैसे मिलेंगे, क्योंकि पाकिस्तानी कभी भी सुधरने वाले नहीं हैं। इन्हें तो भीख मांगने की आदत पड़ी हुई है और हमेशा भीख के लिए किसी न किसी मुल्क के दरवाजे पर पहुंच जाते हैं। अब पाकिस्तानी पीएम सऊदी अरब के बाद यूएई के दौरे पर है, क्योंकि पाकिस्तान को जिनेवा में मिली भीख उससे पेट नहीं भरा है। अभी भी पाकिस्तान को काफ़ी ज़्यादा डॉलरों की ज़रूरत है, इसीलिए पाकिस्तानी पीएम अचानक से यूएई के लिए रवाना हो चुका है। अभी अभी पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने भी यूएई और सऊदी अरेबिया का दौरा किया है। अब पाकिस्तानी पीएम, पीएम भी कटोरा लेकर वहां पहुंच चुका है। आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।